Pitch report देखते हैं। Newlands Cape Town का मैदान है। यहाँ पर 29 जनवरी को रिसेंटली मैच हुआ था M I Cape Town versus Joburg का। वो बारिश के कारण छोटा मैच हुआ, उसमें एम आई केपटाउन पहले बैटिंग करके आठ ओवर के अंदर अस्सी बना देती है, ठीक है, और फिर इसको चेस करने आती है जोबर्ग की team. Louis du Plooy Faf open करते हैं और इन्होंने मात्र चौंतीस बॉल के अंदर 98 रन बना दिए थे बिना कोई विकेट गवाए और अपनी टीम को एक तरफा जीत दिला दी। इससे पहले 157 बना, टीम 121 बना पाती है, 172 बना, टारगेट चेस 17 ओवर में, 202 बना, टारगेट लगभग चेस हो गया था। तो बहुत अच्छा स्कोरिंग वेन्यू ये भी Newlands Cape Town आपको यहाँ पे रन बनते हुए दिखते हैं। एम आई कैप्टन का होम ग्राउंड है, बट ये इनके लिए एक बहुत ख़राब वेन्यू रहा है क्योंकि नौ में से यहाँ पे सिर्फ तीन मैचेस जीते हैं। प्रोटो प्रिटोरिया कैपिटल्स एक मैच खेल के एक मैच यहाँ पे जीती है। बैटिंग फर्स्ट पांच मैचेस जीते गए, चेस करते हुए नौ मैचेस जीते गए। मैं पिछले चौदह मुकाबलों की बात करता हूँ, तो चेस करना टीम्स को यहाँ पर ज़्यादा पसंद आता है। और जो लास्ट मैच था एम आई वर्सेस जे एस के का, एक विकेट पेसर का, दो विकेट वहाँ पे स्पिनर्स का थे। इमरान ताहिर ने एक ही ओवर में दो विकेट निकाल दिया था। विकेट कॉलम को देखते हैं, चौदह मुकाबलों के अंदर पिछले पेसर्स ने 93 विकेट निकाला है। पहली पारी में इक्यावन, दूसरी पारी के अंदर 42 है। राइट आर्म पेसर इकहत्तर, लेफ्ट आर्म पेसर बाईस। स्पिनर्स 47 विकेट्स है, पहली पारी के अंदर 24, दूसरी पारी के अंदर 23, ऑफ स्पिनर्स का चार, लेग स्पिनर्स का 14, चाइनामैन का 13, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 16 विकेट है। तो स्पिनर्स को भी यहाँ पर हेल्प मिली है, इस टूर्नामेंट में भी हमने देखा था। ये नहीं है कि मैं आपको कोई पिछला टूर्नामेंट का डाटा बता रहा हूँ, इसमें पिछले दो सीजन की डेटा एडेड है एक साथ। ये देख सकते हो आप पिच इस तरह से यहाँ पे पिच दिखती है, और जब पिच पे आपको चमक दिखती है, बीच वाली पिच होती है तो रन यहाँ पे हमेशा बनता है। ये देखिए आप ट्रैक्स, और ये देखिए seamer pace and bounce comparison. एक और मैंने आपके लिए डेटा ऐड करी थी यार, कहाँ गई वो वाली। ये देखो आप pace and bounce comparison at different venues. तो एम आई केपटाउन इस सीजन में थोड़ा स्लो रहा है। आप ट्रैक को देख सकते हैं, बॉल एंड पाथ पाल के साथ स्टैंड करता है। यहाँ पे देखो दोनों बॉल्स है, तो थोड़ा सा इसके अंदर पेस एंड बाउंस कम रहा है इस सीजन के अंदर। और ये देख सकते हैं आप seamers and pace and bounce comparison. ये मैंने आपको ओवरऑल बताया, पेस और स्पिन दोनों मिला के वाली डेटा। ये सिर्फ पेसर्स की डेटा है। पेसर्स के अंदर यहाँ पे इनको हेल्प मिली है पेसर्स को, और पेसर्स यहाँ पे मार भी खाता है। रॉय ने आके आपने देखा होगा रबाडा को धो दिया था, एक ओवर के अंदर तीन चार छक्के मारे थे, तो ये देखने को मिलता है। स्पिनर्स को यहाँ पर थोड़ा सा लो बाउंस और आप कह लो स्पिन देखने को मिलता है। केप टाउन पे 3.4 डिग्री स्पिन देखने को मिला है। सामने की बाउंड्री 75, स्क्वायर छप्पन और 69 थी। लास्ट मैच के अंदर एक साइड की तरफ छोटी बाउंड्री थी, वरना जब बीच वाली बीच में मैच होता है बासठ साठ, सामने सत्तर, और इस तरह से डायमेंशंस होते हैं। स्टेडियम का भी देखो आप, खूबसूरत ग्राउंड आप देख सकते हैं, पीछे पहाड़, बीच में स्टेडियम। कैसी लगी पिच रिपोर्ट बताना मेरे को।